So what is up guys unboxing पे अनबॉक्सिंग लेके आएँगे। हमने 2021 का एम रखा है कि यार अनबॉक्सिंग आपके लिए नहीं छोड़ेंगे और इस बार भी हम अनबॉक्सिंग लेके आए हैं poco c3 की। फ्रेम में पूरा दिखाया जाएगा। ये poco c3 इस समय मेरे हाथ में है। इस फ़ोन की आज मैं अनबॉक्सिंग, रिव्यू वगैरह हर चीज़, कैमरा टेस्टिंग वगैरह, फर्स्ट लुक, हैंड लुक सब कुछ देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। इसलिए वीडियो को पूरी एंड तक देखना और बिना टाइम वेस्ट करते अपनी वीडियो को स्टार्ट। पर गाइज वीडियो यहाँ तक देख रहे हो यार, इंट्रो है पसंद आती है लाइक कर दो, क्योंकि हम लाइक कर, करते हो तो यार अच्छा लगता है, क्योंकि भाई मोटिवेशन मिलती है एक। इसलिए बिना टाइम वेस्ट करते करते अपनी वीडियो को स्टार्ट। गाइस ये हमारे पास आ चुका है poco c3। ये एक बजट फ़ोन है poco की तरफ से जो आप देख रहे हो। और मेरे को पता नहीं डब्बा काफ़ी छोटा छोटा लग रहा है, पर इसको देख के लग रहा है कि शायद इसके अंदर जो बैक केस होगा वो नहीं होगा, मेरे को ऐसा डाउट आ रहा है। ये जो आप देख रहे हैं poco c3, और सबसे पहली बात ये प्योरली मेड इन इंडिया है जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और साथ साथ हर कंपनी पता नहीं अपने आप को number one quality smartphone brand बना देती है। अभी कल कुछ दिन पहले जो सैमसंग का जो S twenty one series launch हुई थी तब भी यही था कि नंबर वन क्वालिटी स्मार्टफोन। भाई नहीं है, हर कोई बनाने बैठ जाए तो सब फ़ोन है। और गाइस बॉक्स को सबसे पहले देख के ना, जब बॉक्स आया था तो मेरे को सबसे पहले देख के लगा भाई रियलमी का बॉक्स है, क्योंकि इतना मतलब एक येलो कलर का तो होता ही है। बॉक्स में तो ज़्यादातर कुछ है नहीं, मतलब ऊपर ही poco c3 लिखा हुआ है, साइड में हर जगह poco c3 ही लिखा हुआ है जैसे कि आप देख पा रहे हो। और यहाँ पे कुछ मेन स्पेसिफिकेशन के साथ आगे बढ़ते हैं। तो गाइस इसके अंदर मैंने मंगवाया है लाइम ग्रीन कलर और four G B sixty four G B variant के साथ। और इसके अंदर तो स्पेसिफिक हाईलाइट्स जो है वो इधर लिखी हुई है poco c3 की। एक mid ranger processor MediaTek Helio G thirty five, जो थोड़ी बहुत मतलब आपकी गेमिंग भी एनहेंस करता है और एक अच्छा खासा प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है। विथ तेरह मेगापिक्सल का triple camera setup of A L triple camera setup आपको देखने को मिलता है। एक मैसिव और एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है, वो है फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, जो फुल फुल डे की हाई कैपेसिटी बैटरी है, जो अभी हम रिव्यू करके आपको बताने वाले हैं। और इसमें टेन वोल्ट का चार्जर इन बॉक्स देखने को मिलता है और सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की अच्छी खासी डिस्प्ले एच डी प्लस पैनल है। इस प्राइस पॉइंट पर अगर आपको फुल एच डी भी मिलने को देख जाना तो भी ठीक है, पर इस टाइम एच डी प्लस भी ठीक है। और ब्लू लाइट सर्टिफाइड है, मतलब इसको आप देखो आपकी आँखों को कुछ नहीं होने वाला है। तो गाइस इसमें कुछ स्पेसिफिकेशन और भी लिखी हुई है जो मैं अभी आपको वैसे भी आगे बताने ही वाला हूँ। इसमें L P D D R four X RAM है, ये काफ़ी अच्छी बात है। फाइव मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा है, ए एल पोर्ट्रेट, ये भी ठीक है। Twelve mega pixel two plus two mega pixel, बाकी बाकी सारी जानकारी तो मैं आपको फ़ोन खोलने के बाद देता हूँ। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं हम अपने फ़ोन को अनबॉक्स। तो गाइस अब मैं फ़ोन को अनबॉक्स करने वाला हूँ।
गाइस पहले सील ब्रेक कर देता हूँ, आप फटाफट लाइक शेयर और कमेंट कर दो। गाइस यहाँ पे आ चुके हैं अपना, हम अपना यंत्र साइड में रख देते हैं फटाफट। और गाइस ये है poco का सी थ्री। अब इसको खोलते हैं बिना टाइम वेस्ट करें, बाकी स्पेसिफिकेशन तो खोलने के बाद देंगे। गाइस ये खुल रहा है और खुल गया। गाइस खुलते ही सबसे पहले हमें फ़ोन देखने को मिलता है, जो अभी हम डब्बे से बाहर निकालेंगे। और फ़ोन छूने के हिसाब से काफ़ी मतलब हल्का भी लग रहा है और एक ऐसा लग रहा है स्लीक डिज़ाइन है। अभी फ़ोन को ना हम अभी साइड में रखते हैं और बाकी आगे की बात अभी बताते हैं। गाइज़ अगर आप आगे खोलोगे तो आप, आपको एक सेक्शन देखने को मिलता है जिसके अंदर आपको एक सिम इजेक्टर टूल, और अभी अगर हम अगर आपको अंदर से खोल के दिखाए तो जैसे मैंने एक्सपेक्टेड था कि इसके अंदर केस देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि एक बजट फ़ोन है ये, और कुछ डॉक ज्ञान की बात है जो हमें करने पढ़ने की वगैरह की ज़रूरत नहीं है, साफ सी बात है। सिम इजेक्टर टूल मैं यहाँ से पहले निकाल लेता हूँ। और ये बिल्कुल भाई जो poco है वो रेडमी का ही एक ब्रांड है, तो आप सिंपली एक्सेप्ट कर सकते हो कि जो ये जो पिन है वो भी जैसे एम आई के फ़ोन में आपको देखने को मिलती है वैसे ही होगी। इसको मैंने रखता हूँ साइड में। और बाकी के अंदर बॉक्स कंटेंट्स तो काफ़ी सिंपल है। एक टाइप सी पोर्ट का आपको, टाइप सी पोर्ट तो नहीं होगा मेरे ख्याल से, इसमें आपको टेन वोट्स का एक चार्जर देखने को मिलता है जो इन बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। और गाइस इसके अंदर एक केबल है, अगर हम केबल को खोल के देखें तो काफ़ी छोटी केबल लग रही है और माइक्रो यूएसबी केबल है। अगर इस प्राइस पॉइंट पे अगर आपको टाइप सी पोर्ट भी मिलता तो वो भी मेरे ख्याल से काफ़ी सही रहता, क्योंकि ये फ़ोन जो थे ऑलमोस्ट मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी में लॉन्च हुए थे, तो उस टाइम पे इस प्राइस पॉइंट पे एक माइक्रोमैक्स ही था जो एक ये लेके आया था। पर माइक्रोमैक्स के हिसाब से poco c3 थोड़े बेटर हैं। और भाई यूएसबी और टाइप सी पोर्ट हमें कोई लेने देना नहीं, हमें चार्जिंग से मतलब है। और अभी मैं इसकी केबल खोलता हूँ और बाकी अंदर तो भाई बॉक्स में कुछ है नहीं, डब्बा खाली है। आगे के प्रीव्यू मैं आपको दूंगा। अभी फ़िलहाल फटाफट पहले फ़ोन को खोल लेते हैं। गाइस ये है poco c3 का लाइम ग्रीन कलर जो आप इस समय अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो। गाइस अनबॉक्सिंग पूरी करते हैं फटाफट, क्योंकि अनबॉक्सिंग नहीं रहनी चाहिए। मज़ा आ गया अनबॉक्सिंग करके। और गाइस ये देखने में जैसे मैंने फ़ोटो में देखा तो मेरे को लगा पॉलीकार्बोनेटेड बैग है, थोड़ा टेक्सचर सा होगा, पर ये पॉलीकार्बोनेटेड के साथ एक मैट फिनिश देखने को आपको मिलती है। तो गाइस इसका बहुत बढ़िया लग रहा है क्योंकि ये Redmi 9 का रीब्रांड है। और गाइस इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है, पर फेस अनलॉक देखने मिल जाता है। और गाइस अगर इसके कैमरा की बम्प की बात करें हम, गाइस काफ़ी सही कैमरा का बम्प है, कोई ना ज़्यादा है ना कम है।
जिस हिसाब से आपको देखने को मिलता है। गाइस इसमें फाइव थाउज़ेंड एम एच की बैटरी है जो इस हिसाब से काफ़ी सही है। और पीछे का जो डिज़ाइन है, टेक्सचर इसका डिज़ाइन है, इसमें मैं आपको आवाज़ अपनी कैमरा माइक के पास लेके आके सुनाता हूँ। गाइस अब आगे की बात करते हैं तो आगे की भी अनबॉक्सिंग कंप्लीट कर ली जाए, क्योंकि अनबॉक्सिंग कंप्लीट करना ही हमारा टारगेट है। यस तो गाइस ये हमारा ये जो इसके ऊपर का जो भी था केस वगैरह खुल चुका है। Guys full H D panel इसके अंदर आपको देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छी बात है। आगे के रिव्यूज़ मैं आपको आगे दूंगा, तब तक के लिए भाई पसंद आते तो लाइक कर देना। सो गाइस यही थे सारे बॉक्स कंटेंट। अभी आगे बढ़ते हैं और इसके पूरे रिव्यू मैं आपको दूंगा। सो गाइस ये अब poco c3 है, अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देखता हूँ और मेरे को बताना ये आपको कैसा लग रहा है। गाइस ये जो है इसके अंदर आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है, उसके साथ इधर एक माइक होल और इधर एक स्पीकर ग्रिल आपको देखने को मिल जाती है। और अगर हम इसके उल्टी साइड चले तो इधर एक three point five M M jack है, पर माइक्रो और सेकेंडरी माइक होल नहीं है जो होना चाहिए था मेरे हिसाब से। गाइस अगर हम इस साइड आते तो एक सिम ट्रे है जो डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड की है, और इधर volume up and down locker और एक पावर की है। और गाइस ये जो एक स्क्रीन है वो एक six point five three inches की एच डी प्लस का पैनल है जो काफ़ी सही है। और गाइस इसके ऊपर लगा हुआ है एक पाँच मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। और इसके थोड़ा सा बस मेरे को एक बात लगी कि इसके थोड़े नीचे की साइड जो चिन्ह है वो थोड़ी ज़्यादा है और, और कोई ज़्यादा बात नहीं। और कैमरे का बम भी आपको अच्छा खासा सही सही बम देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप इसके अंदर देख पा रहे हो। और गाइज़ इसके अंदर एक ऊपर poco की ब्रांडिंग इधर आपको देखने को मिल जाती है। और गाइज़ इधर एक ऐसे टेक्सचर इसका डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। आपको थोड़ा सा मतलब इन हैंड आपको ऐसा लग रहा हो कि थोड़ा ब्लू कलर है, पर ये एक लाइम ग्रीन कलर है जो मैंने मंगवाया है। और गाइस इसके ना फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, एक बड़ी बैटरी है जो मेरे ख्याल से इसके हिसाब से बहुत सही है। गाइस आगे बढ़ते हैं इसकी ओवर टेस्टिंग की तरफ और मैं आपको बताता हूँ ये फ़ोन कैसा है। सो गाइस अगर आप अब इसकी स्क्रीन वगैरह की बात कर रहे तो गाइस इसके अंदर एक गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन है और गाइस पीछे लगा हुआ है पॉलीकार्बोनेटेड और एक इधर एक टेक्सचर इसका डिज़ाइन डिज़ाइन है जो मैं वीडियो में बहुत बार बोल चुका हूँ, पर मेरे को काफ़ी अच्छा लगा तभी मैं बोल रहा हूँ। और गाइस साइड में जो है ना, ये जो साइड में इसके अंदर थोड़ी सी मेटल सी फिनिश आपको देखने को दी हुई है यहाँ पे, जो काफ़ी अच्छी तरह से उन्होंने फिनिश कर रखी है और काफ़ी बढ़िया लग रहा है इन हैंड फील। और ज़्यादा भारी भी नहीं है मेरे ख्याल से, अब मेरे अंदाजे के हिसाब से ये मेरे को वन एटी टू ग्राम्स का लग रहा है, जो मेरे ख्याल से सही है। तो गाइस अब हम इसके कैमरा की टेस्टिंग की तरफ आ चुके हैं। कैसा लग रहा हूँ मैं? गाइस मैंने भी पहले भी इससे कुछ एक दो फ़ोटो खींची है, इसकी ऑप्टिमाइजेशन मेरे को काफ़ी सही लगी है। और इसके अंदर आपको काफ़ी सारे मोड देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि प्रो मोड है, वीडियो मोड है, वीडियो में फ्रंट सेल्फी वगैरह आपको हर वीडियो का मोड देखने को मिलेगा। फ़ोटो है, पोर्ट्रेट इस फ़ोन का काफ़ी अच्छा है, फ्रंट में भी मैंने ट्राई करा है, आगे मैं फ़ोटोज़ अपलोड कर दूँगा। और मोर के अंदर आपको स्लो मोशन और टाइम लैप्स देखने को मिल जाता है। सो गाइस एक ही मैंने पोर्ट्रेट में खींचे, भाई इसकी जो क्लैरिटी है ना पोर्ट्रेट की, मतलब इस फ़ोन की मेरे को फ्रंट पोर्ट्रेट की क्लैरिटी बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अगर मैं आपको अभी थोड़ा सा फोकस करके दिखाऊँ तो आप देखो, मतलब इन हैंड जैसे एक बिल्कुल नेचुरल कलर लग रहा है ना, इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से ज़्यादा डिटेलिंग भी दिख रही। गाइस बहुत बढ़िया लग रहा है भाई पोर्ट्रेट इसका, मेरे को बहुत बढ़िया लगा पोर्ट्रेट। गाइस मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद इसका ना पोर्ट्रेट आया है इस फ़ोन के बारे में। और ये मैंने एक और खींची थी नॉर्मल में, नॉर्मल की जो ऑप्टिमाइजेशन मैं बताऊँ तो अच्छी आई है। फ्रंट मतलब मेरे को फ्रंट कैमरा पाँच मेगापिक्सल के हिसाब से सही सही लगा मेरे को, मतलब पाँच मेगापिक्सल इस प्राइस के पॉइंट के हिसाब से बहुत अच्छी फ़ोटोज़ इससे निकल के आ रही है। गाइस आगे बढ़ते हैं इसके और एक सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में आपको मैं बता देता हूँ। इसमें आपको M I U twelve out of the box देखने को मिलता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। और जो मेरे पास वेरिएंट है वो है four G B sixty four G B variant, जो मैंने मतलब इसका जो एक्चुअल प्राइस है वो है आठ हज़ार पाँच सौ रुपये, एक रुपये कम उसकी टॉफ़ी खा सकते हैं। पर उसी हिसाब से मेरे को एक ऑफ़र में लगा था, poco डेज चल रहे थे फ्लिपकार्ट में, तो मेरे को ये एट थाउजेंड का पड़ा और एट थाउजेंड के हिसाब से बेस्ट डील है आज तक की जो मैंने देखी है। मतलब ठीक है क्या यार ऑनलाइन क्लासेस वगैरह लेनी है, मतलब बाकी सारी चीज़ें करनी है, तो उसके हिसाब से बहुत बढ़िया फ़ोन लगा मेरे को। गाइस आप भी बताना इस, अगर आप इसके पास फ़ोन है। और गाइस ये कैसा लगा ये मेरे को ज़रूर बताना। वैसे गाइस ये जो इन फ़ोन के बारे में मैंने आपको ओप्पो के भी वीडियो में बताया था कि यार इन फ़ोनों के बारे में हम ज़्यादा नहीं बता सकते हैं क्योंकि इनमें लिमिटेड चीज़ें होती है। पर मैं मल्टीटास्किंग कर रहा हूँ, मेरे को ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं आ रही। मैं कैमरा खोल रहा हूँ, मतलब ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि इसके अंदर L P D D R four X RAM देखने को मिल जाती है, क्योंकि इस प्राइस के अंदर L P D D R four देखने को मिलती है रैम, पर इसके अंदर फोर एक्स देखने को मिलती है, वो काफ़ी अच्छी बात है। तो गाइस अभी वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है, बताना कैसी लगी वीडियो। गाइस लास्ट टेस्ट रह गया है, वो है sound test. Guys sound test कर लिया जाए, लेकिन उससे पहले हमारा एम भाई इस एंड तक, इस इस ईयर के एंड तक ढाई हज़ार सब्सक्राइबर का मैं एम लेके करता हूँ। गाइस आपको ढाई हज़ार सब्सक्राइबर करने पड़ेंगे, मैं बता रहा हूँ। अभी कुछ सेवन फोर्टी एट आपको दिख रहे हैं इस समय। गाइस फटाफट चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब भी कर लो और बेल आइकन को दबा देना। तो गाइस हमें लाल कलर पसंद है, पर यूट्यूब में लाल कलर हमें कम पसंद है, दबोच लिया जाए, ग्रे कर दिया जाए। और गाइस वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर लेना।
तीन तीन और बत्तीस जी बी का। और इसके साथ बाकी स्पेसिफिकेशन आपको अनबॉक्सिंग वगैरह में देखने को मिल जाएगी, जो मैं आगे बताने वाला हूँ। और गाइज़ वीडियो को लाइक कर देना अगर हमारी अनबॉक्सिंग पसंद आती है। आज हमने थोड़े नए वे में अनबॉक्सिंग करने की कोशिश करी है, इसलिए let get started. So guys ये हमारे पास आ चुका है ओप्पो का ई।
तो एक साउंड काफ़ी अच्छी लग रही है, मतलब साउंड इज़ मतलब प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छी साउंड आपको इस Poco C three mobile phone के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। होप सो गाइस आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो पसंद आती है लाइक कर देना। बहुत अच्छा फ़ोन लगा मेरे को यार, एट थाउजेंड के हिसाब से बेस्ट डील लगी मेरे को। जिस हिसाब से इन्होंने कोटिंग वगैरह सारी चीज़ें करी हुई है। मैं ये मैं कम से कम छठी बार बोल रहा हूँ, मेरे को ये डिज़ाइन बहुत पसंद आया। ये साउंड मैं पता सारा दिन ऐसे बैठता रहूँगा।